नमस्कार शिक्षार्थियों, आप सभी का NIOS के स्टूडियो में स्वागत है। अब हम ग्रंथालय एवं सूचना विज्ञान ई संसाधन के भाग दो के विषय में बात करेंगे। ई संसाधनों तक इंटरनेट के ज़रिए पहुँचा जा सकता है। ई संसाधन तक पहुँचने के लिए, ई संसाधनों का प्रयोग करने के लिए हमें इंटरनेट की आवश्यकता होती है। व्यक्तिगत रूप से हमें वहाँ तक पहुँचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यह इसके सबसे महत्वपूर्ण लाभों में से एक लाभ है। यह समझने की आवश्यकता यह है कि ई संसाधन इंटरनेट पर ही उपलब्ध, अधिकतर ई संसाधन इंटरनेट के माध्यम से और इंटरनेट पर ही उपलब्ध होते हैं। इसके लिए आप अपने घर से, अपने ग्रंथालय में, आप रास्ते में भी चल रहे हैं, कहीं पर भी, जैसा कि हम जानते हैं कि इंटरनेट 24 फोर इंटू सेवन चौबीस घंटे हमारे साथ उपलब्ध रहता है। तो हमें जब ई संसाधन की आवश्यकता होती है, ई संसाधनों के प्रयोग की आवश्यकता होती है, तो हमें व्यक्तिगत रूप से कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमारे पास जो माध्यम है ई संसाधन तक पहुँचने का, वह हमारा मोबाइल भी हो सकता है जिसमें इंटरनेट उपलब्ध हो, वो हमारा कंप्यूटर भी हो सकता है यदि आप घर में रहते हैं, घर में विराजमान हैं, या फिर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं, कहीं सफ़र कर रहे हैं, तो आप अपने लैपटॉप के माध्यम से भी ई संसाधनों तक पहुँच सकते हैं, बशर्ते आपके कंप्यूटर में, आपके मोबाइल में, आपके लैपटॉप में इंटरनेट उपलब्ध हो। तो इससे हमें ये समझना है कि ई संसाधन, इलेक्ट्रॉनिक संसाधन इंटरनेट के बिना उपलब्ध नहीं है। हालाँकि हमने पिछली स्लाइड में ये भी जाना था कि ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड दो तरीके के ई संसाधन होते हैं, लेकिन अधिकतर ई संसाधन, इलेक्ट्रॉनिक्स संसाधन इंटरनेट के माध्यम से ही उपलब्ध हैं। कुछ ई संसाधन सी डी रोम के माध्यम से प्राप्त किए जा सकते हैं, परंतु आज के समय में सबसे अधिक ई संसाधन यदि उपलब्ध हैं तो इंटरनेट के माध्यम से ही हम उनको एक्सेस कर सकते हैं, उनको प्राप्त कर सकते हैं। पाठकों को व्यक्तिगत रूप में ग्रंथालय में आने की आवश्यकता नहीं होती है। यदि हम अपनी लाइब्रेरी में जाते हैं और इलेक्ट्रॉनिक रिसोर्स को प्राप्त करते हैं लाइब्रेरी में जाकर, तो निश्चित रूप से हम ये कह सकते हैं कि हमें ग्रंथालय में आने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक रिसोर्सेज, इलेक्ट्रॉनिक संसाधन आपको अपने घर पर ही उपलब्ध हो सकते हैं। सपोज आपको कोई इंफॉर्मेशन, लाइब्रेरी की इंफॉर्मेशन, आपके अपने पुस्तकालय की कोई इंफॉर्मेशन चाहिए, कोई सूचना चाहिए कि उसके नियम क्या हैं, खुलने का बंद होने का समय क्या है, कितनी पुस्तकें आपको इश्यू हो सकती हैं या आपको और कौन सी सुविधाएँ मिल सकती हैं, या फिर लाइब्रेरी में कौन-कौन से ई संसाधन उपलब्ध हैं, तो इसके लिए आपको ग्रंथालय आने की आवश्यकता नहीं है। आजकल लाइब्रेरीज ने, आजकल पुस्तकालयों ने अपनी स्वयं की वेबसाइट क्रिएट करते हैं, अपने स्वयं की वेबसाइट बनाते हैं। निश्चित रूप से जो सॉफ्टवेयर हम लाइब्रेरी में यूज़ करते हैं उसका सिस्टम एक ओपैक सिस्टम आपने सुना होगा, ऑनलाइन पब्लिक एक्सेस कैटलॉग जिसका फुल फॉर्म होता है। तो सपोज़ आपको कोई सूचना प्राप्त करनी है कि हमारी लाइब्रेरी में इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर, एक विषय पर कितनी पुस्तकें हैं, तो निश्चित रूप से हम अपना लाइब्रेरी की वेबसाइट को एक्सेस करेंगे। तो लाइब्रेरी की वेबसाइट एक्सेस आप घर से तब करेंगे जब आपके पास इंटरनेट की सुविधा होगी, आपके पास एक माध्यम होगा। तो यहाँ यह कहना आवश्यक है कि हमें ग्रंथालय आने की आवश्यकता नहीं है, हम अपने घर बैठे ही कोई भी सूचना, कोई भी ई संसाधन के विषय में सूचना हम प्राप्त कर सकते हैं। जैसे जो पाठक दूरवर्ती तथा दूर क्षेत्रों में रहते हैं वह लेखों को डाउनलोड कर सकते हैं तथा उन्हें दूर दराज में सुरक्षित रख सकते हैं। अब आप किसी भारत के किसी गांव में गए हुए हैं और आपको कोई आर्टिकल, कोई लेख की आवश्यकता है, तो आपको इंटरनेट के माध्यम से इन अपने कोई किसी डिवाइस को जब आप यूज़ करते हैं, जैसे कंप्यूटर है, लैपटॉप है या फिर मोबाइल है, तो आप उस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को या लेख को या आर्टिकल को डाउनलोड कर सकते हैं यदि वह डाउनलोड जिस डाउनलोड फॉर्म में उपलब्ध हो। आप भारत के किसी भी दूर दराज कोने में बैठे हों, कहीं भी बैठे हों, यदि इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध है, आपके पास नेटवर्क है, तो निश्चित रूप से आप उस लेख को डाउनलोड कर सकते हैं, अपने फ़ोन में, अपने कंप्यूटर में सुरक्षित रख सकते हैं और उसका प्रयोग कर सकते हैं। ई संसाधनों तक निजी कंप्यूटर के माध्यम से असीमित संख्या में पाठकों द्वारा एक ही समय पर आलेख या सामयिकी तक पहुंचा जा सकता है। जैसा कि हम जानते हैं कि कोई आर्टिकल है, कोई न्यूज़पेपर है या कोई पुस्तक है, अगर वो हार्ड फॉर्म में है, भौतिक स्वरूप में है और वो लाइब्रेरी में रखी हुई है, तो उस तक पहुँचने के लिए सबसे पहले तो आपको लाइब्रेरी में आना होगा। उसके पश्चात वह एक न्यूज़पेपर या समाचार पत्र एक ही व्यक्ति एक ही समय में पढ़ सकता है, चाहे वो पुस्तक हो, न्यूज़पेपर हो या फिर अन्य कोई भौतिक सामग्री यदि है तो वह एक व्यक्ति एक ही समय में उसका प्रयोग कर सकता है। लेकिन जब हम ई संसाधनों की बात करते हैं तो यह सबसे बड़ा लाभ है ई संसाधनों का कि एक ही सामग्री को, एक ही संसाधन को एक ही समय में असीमित संख्या में व्यक्ति या लाइब्रेरी का यूज़र यूज़ कर सकता है। कल्पना कीजिए कि लाइब्रेरी ने 10 मैगजीन्स को या 10 न्यूज़पेपर्स को या एक मैगजीन को या एक न्यूज़पेपर को सब्सक्राइब कर रखा है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में और उसका एक्सेस सभी को, सारे लाइब्रेरी यूज़र्स को दे रखा है। तो क्या होगा, लाइब्रेरी के यूज़र, अगर हम कल्पना करते हैं 100 यूज़र लाइब्रेरी में हैं और 100 यूज़र एक ही पुस्तक को, एक ही इलेक्ट्रॉनिक सामग्री को, एक ही न्यूज़पेपर को एक ही समय में 100 लोग उसका प्रयोग कर सकते हैं। तो सबसे बड़ा जो लाभ है ई संसाधनों का वह यह है कि अपने निजी कंप्यूटर के माध्यम से, मोबाइल के माध्यम से एक ही सब्सक्राइब्ड आइटम को, एक ही सब सब्सक्राइब्ड मैगजीन को या न्यूज़पेपर को एक ही समय में असीमित संख्या में, ये तो 100 एक एक कल्पना की थी हमने संख्या, अगर हम ये कल्पना करते हैं कि हमारे पास हमारी लाइब्रेरी में इतने यूज़र्स हैं कि अगर हमें जानकारी भी नहीं है तो असीमित संख्या में हमारे लाइब्रेरी के यूज़र्स उस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को, उस विशेष सामग्री को जो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में उपलब्ध है उसका प्रयोग किया जा सकता है। पाठक केवल एक सर्च इंटरफेस के द्वारा बहुत बड़ी संख्या में संसाधनों को एक ही बारे में खोज सकते हैं। सर्च इंटरफेस क्या है? सर्च इंटरफेस का अर्थ है, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया था, बताया था कि लाइब्रेरीज आजकल अपनी खुद की वेबसाइट बना रही हैं, अपना खुद का वेब पेज तैयार कर रही हैं, ठीक है, जिसमें लाइब्रेरी से संबंधित सारी सूचनाएँ उपलब्ध होती हैं। जैसा कि हम देखते हैं सामान्यतः जिन वेबसाइट पे अबाउट अस यानी लाइब्रेरी के बारे में क्या है, लाइब्रेरी का कितना कलेक्शन है, लाइब्रेरी के क्या रूल्स रेगुलेशंस हैं, क्या नियम हैं, लाइब्रेरी का, लाइब्रेरी ने कितने इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को सब्सक्राइब कर रखा है या सेव कर रखा है, लाइब्रेरी में कितने यूज़र्स हैं, लाइब्रेरी में इंफॉर्मेशन को सर्च करने के कौन-कौन से तरीके उपलब्ध हैं, यह सारी इंफॉर्मेशन आपको, यह सारी सूचना लाइब्रेरी के वेबसाइट पर या उसकी इंटरफेस पर मिल जाएगी। और यह सारी सूचना एक ही समय में कई लाइब्रेरी के यूज़र्स के द्वारा खोजी जा सकती है। तो जो ई संसाधनों के लाभ के बारे में हम बात कर रहे हैं, उसमें सबसे बड़ा लाभ तो यही है कि एक ही समय में लाइब्रेरी की सारी सूचना, लाइब्रेरी इसके साथ ही ई संसाधनों की सारी सूचना उपलब्ध है और खोजी जा सकती है। ई संसाधन प्रयोग के आंकड़े भी प्रदान करते हैं, जो ग्रंथालय कर्मचारियों को उत्पाद के प्रयोग को जानने में सहायता करते हैं। इसका अर्थ यह है कि जैसे आपने कोई डेटाबेस को सब्सक्राइब किया है जो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है, उस डेटाबेस के अंतर्गत बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक पुस्तकें, इलेक्ट्रॉनिक जर्नल्स अवेलेबल हैं, उपलब्ध हैं। अब उन जर्नल्स को, उन ई पुस्तकों को कितने लोग प्रयोग कर रहे हैं, कितने लोग यूज़ कर रहे हैं, यह आंकड़े भी आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। अगर हम भौतिक स्वरूप की बात करें, अगर संसाधनों के भौतिक स्वरूप की बात करते हैं, तो लाइब्रेरीज में हमें जाना पड़ता है। कोई बुक या कोई आर्टिकल या कोई अन्य सामग्री जब हम लाइब्रेरी में या तो लाइब्रेरी के अंदर पढ़ते हैं तो सामान्यतः ये होता है कि लाइब्रेरी आजकल ओपन एक्सेस प्रदान कर रही है। कोई भी लाइब्रेरी में जाता है, वहाँ कोई पुस्तक लेता है और पढ़ने बैठ जाता है। तो जब वो पुस्तक सेल्फ से लेता है या रैक से लेता है तो उसकी उसकी कोई सूचना हमें नहीं रहती है, क्योंकि लाइब्रेरी में ओपन एक्सेस से कोई भी जाएगा, पढ़ेगा और या तो वह है पुस्तक या वह कोई आइटम लाइब्रेरी का वहीं छोड़ देगा या फिर वो यथास्थान पर रख देगा। तो उसके, उसका आंकड़ा हमें कैसे मिलेगा कि एक दिन में, एक समय में, एक विषय पर कितनी पुस्तकों का प्रयोग हुआ है, अगर वह पुस्तक इशू नहीं होती है तो। लेकिन जब हम ई संसाधनों की बात करते हैं, इसके विपरीत यदि हम ई संसाधनों की बात करते हैं तो जब लाइब्रेरी का यूज़र कोई पुस्तक का प्रयोग करता है, कोई आर्टिकल पढ़ता है, कोई आर्टिकल डाउनलोड करता है, तो यह सारे आंकड़े हमें उपलब्ध हो जाते हैं, जिससे हमें ये पता चलता है कि हमारी लाइब्रेरी के कलेक्शन का, हमारे लाइब्रेरी के आइटम्स का कितना प्रयोग हो रहा है। तो ये आंकड़े हमें पता चलते हैं, जिस जो आंकड़े हमें यह सहायता प्रदान करते हैं कि हमें या लाइब्रेरी को किन किन मदों पर अपने बजट को व्यय करना है, जहाँ यूज़र, जो लाइब्रेरी का यूज़र है वो किन किन सूचनाओं का प्रयोग अधिक कर रहे हैं, किन किन जो लाइब्रेरी के आइटम्स हैं उनका प्रयोग कम कर रहे हैं। तो इससे लाइब्रेरी को बड़ी सहायता मिलती है कि उसको अपने कलेक्शन को किस स्वरूप में डेवलप करना है, किस स्वरूप में आगे बढ़ाना है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं, library is a growing organism. Ranganathan का यह सूत्र है कि लाइब्रेरी एक, एक ऐसा स्थान है जहाँ पर चीज़ें हमेशा बढ़ती ही रहती हैं। तो उस बढ़ाने के स्वरूप को और कैसे बढ़ाना है, इसके लिए हमें आंकड़ों की आवश्यकता होती है। और भौतिक स्वरूप में हमें आंकड़े मिलते तो हैं, लेकिन सटीक नहीं मिल पाते हैं। तो जब हम इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों की बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक संसाधन हमें सटीक आंकड़े देते हैं और यह भी बताने का प्रयास करते हैं कि किन-किन आइटम को हमें लाइब्रेरी में खरीदना है या नहीं खरीदना है, क्योंकि उसमें यूज़र सेंट्रिक इंफॉर्मेशन हमें मिल जाती है। अब जैसे पत्रिकाओं के लेख अंक उनकी मुद्रित संस्करणों से पहले ही ऑनलाइन उपलब्ध हो जाते हैं। जैसा कि हमें पता है, जब हम पत्रिकाओं को या जर्नल्स को सब्सक्राइब करते हैं तो उनकी एक निश्चित समय अवधि होती है, ठीक। कोई मासिक होता है, कोई द्विमासिक होता है, कोई वार्षिकी होता है, कोई अर्धवार्षिकी होता है। तो उसके लिए जो सप्लायर होता है वह हमें मासिक, अगर हम कल्पना करते हैं और सपोज कोई पत्रिका जो मासिक है तो वह निश्चित रूप से अगर उसका मुद्रण जनवरी मास में हुआ है, जनवरी के महीने में हुआ है, तो वह हमें जनवरी में के दसवें दिन मिलेगी, क्योंकि उसको आने में डिस्पैच जब करते हैं तो उसको आने में समय लगता है। लेकिन ई संसाधनों में यह ऐसा नहीं है। इसमें क्या होता है कि यह मुद्रण जैसे ही वो मुद्रित होती है, यानी हार्ड फॉर्म में जब उसको मुद्रित किया जाता है तो उसके पहले ही हमें वह पत्रिका, वह लेख प्राप्त हो जाता है, क्योंकि वह उसका जो फॉर्म है, उसका जो स्वरूप है, वह वह जो है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है। और इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में जैसा कि हम जानते हैं कि सूचना तत्काल उपलब्ध हो जाती है। जैसे ही वह इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में आया और वह तुरंत ही पब्लिश होता है और उसका एक्सेस भी अवेलेबल हो जाता है, उपलब्ध हो जाता है। इसके लिए हमें उसका इंतज़ार, उसकी प्रतीक्षा नहीं करनी होती है कि वह मुद्रित फॉर्म में आए, मुद्रित स्वरूप में आए, लाइब्रेरी में आएगा, उसके बाद कुछ फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, तब वह लाइब्रेरी के यूज़र तक जाता है। तो इसका एक सबसे बड़ा लाभ क्या है कि कोई भी पत्रिका या आलेख हमें समय से पहले ही उपलब्ध हो जाता है, मुद्रण से पहले ही उपलब्ध हो जाता है।
इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों में श्रव्य, दृश्य तथा सजीवन विषय वस्तु का समावेश है, जो कि अन्य मुद्रित प्रारूपों में उपस्थित नहीं होता है। जैसा कि हम जानते हैं कि हम कोई भी इलेक्ट्रॉनिक संसाधन को सुन सकते हैं, देख सकते हैं, उसमें जो चलायमान गतिविधियाँ हैं उनको भी हम जानकर समझ सकते हैं। लेकिन जब हम मुद्रित प्रारूपों की बात करते हैं तो उनमें ऐसा नहीं होता है। उनमें एक चित्र तो छपा होता है, लेकिन हम उस चित्र को सुन नहीं सकते। हम उस चित्र के बारे में केवल देखकर जान तो सकते हैं, यदि उसके बारे में लिखा हुआ है तो हम जान सकते हैं। लेकिन जब इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों की बात होती है तो उसके विषय में हम सुन सकते हैं, उसको देख सकते हैं, उसकी गतिविधियों को भी जान सकते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा लाभ है। कोई व्यक्ति अगर अगर हम कल्पना करें कि कोई व्यक्ति ब्लाइंड है, आँखों से देख नहीं सकता है, तो उसके लिए इलेक्ट्रॉनिक संसाधन तो वरदान के स्वरूप हैं, जबकि मुद्रित संसाधन को वो पढ़ तो सकता है, उसके लिए भी एक लिपि, जिसको हम ब्रेल लिपि कहते हैं, उसमें उसको कन्वर्ट करने की आवश्यकता पड़ेगी। लेकिन अगर तत्काल कोई सूचना आती है, कोई ऐसी बुक आती है, कोई ऐसा आर्टिकल आता है जो उसको तत्काल पढ़ना है, तो कैसे पढ़ेगा? तो उसके लिए इलेक्ट्रॉनिक संसाधन सबसे बड़ा जो है माध्यम बनते हैं, क्योंकि वह श्रव्य स्वरूप में भी उपलब्ध होते हैं, उनको सुना जा सकता है। ई संसाधनों का संग्रह संग्रह ग्रंथालयों में कम स्थान घेरता है। ई संसाधन क्या करते हैं कि इनके लिए किसी स्थान की आवश्यकता नहीं होती है। जैसा कि हम लाइब्रेरीज में देखते हैं कि हमें बहुत सारी पुस्तकों को जब उनको व्यवस्थित करना होता है, उनको रखना होता है, तो उसके लिए एक बहुत बड़े स्थान की आवश्यकता होती है। लेकिन ई संसाधन एक वरदान के स्वरूप में हम सभी के सामने आए हैं, क्योंकि इनके लिए किसी स्थान की आवश्यकता नहीं है। आपके एक ही कंप्यूटर में लाखों किताबें, लाखों पुस्तकें, लाखों ई ई मटेरियल सेव किया जा सकता है, उसको सुरक्षित किया जा सकता है। अब हम ई संसाधनों की हानियों पर भी चर्चा करेंगे। अभी हमने ई संसाधनों के लाभ पर चर्चा की है कि ई संसाधनों के कितने लाभ थे, परंतु अब इनकी हानियों पर भी चर्चा करेंगे। जैसे इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों को पढ़ने के लिए पाठकों को इंटरनेट की आवश्यकता होती है। इंटरनेट वरदान के स्वरूप में भी सामने आया है और इंटरनेट एक हानि के रूप में भी हम देख सकते हैं। पढ़ने के लिए कोई संसाधन है, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक स्वरूप है या प्रारूप है, उसके लिए हमें इंटरनेट की आवश्यकता तो होती ही होती है। और इंटरनेट पेड है, उसके लिए हमें शुल्क अदा करनी होती है, शुल्क देना होता है। तो एक तबका, अगर हम इसको ऐसे समझें, एक समाज का तबका जिसके पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है, तो क्या वह ई संसाधनों से वंचित होना उसका स्वाभाविक हो जाएगा?
तो इंटरनेट नहीं है तो ई संसाधनों को एक्सेस कैसे करेंगे, ई संसाधनों को पढ़ेंगे कैसे? तो इंटरनेट की अनिवार्यता कहीं ना कहीं एक हानि के रूप में भी सामने आती है। अगर इंटरनेट नहीं है तो आप ई संसाधन का प्रयोग और उसका एक्सेस कर ही नहीं सकते, क्योंकि अधिकतर इंफॉर्मेशन, मैक्सिमम इंफॉर्मेशन इंटरनेट के माध्यम इंटरनेट पर ही उपलब्ध है, ई संसाधन के रूप में या इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में। तो हम ये कह सकते हैं कि इंटरनेट कहीं ना कहीं एक हानि भी है। दूसरे हानि पर यदि चर्चा करें, यदि ग्रंथालय किसी ई जर्नल्स के शुल्क को रद्द या बंद कर देता है तो उन जर्नल्स के पिछले विशेषांकों तक पहुंचना सुनिश्चित नहीं हो पाता। ई पुस्तकों की स्थिति में भी यदि ग्रंथालय ई पुस्तकों के शुल्क को रोक देता है तो उसके अभिगम को अस्वीकार कर दिया जाता है, जबकि खरीदी गई एक भौतिक प्रति हमेशा ग्रंथालय की अधिकृत संपत्ति के रूप में बनी रहती है। ई संसाधनों का प्रयोग पर्दे पर पढ़कर किया जाता है, जो कि मुश्किल तथा हानिकारक भी है। तो ई संसाधन के लाभ और हानियां जो कि हमने अभी इस अध्याय में समझा जाना, तो निश्चित रूप से ई संसाधनों के बहुत सारे लाभ हैं, बहुत सारी हानियां भी हैं। हानियों की संख्या थोड़ी सी कम कह सकते हैं, लेकिन लाभ की संख्या या लाभ के जो मायने हैं वो बहुत अधिक हैं। तो हमने अभी इस स्लाइड्स में यह जानने की चेष्टा की कि ई संसाधनों का क्या लाभ है, किन-किन तरीकों से उनका प्रयोग किया जाता है और किस तरीके से प्रयोग किया जाता है, किन माध्यमों से प्रयोग किया जाता है। इसके पश्चात हमने ये भी जाना कि आखिर ई संसाधनों की हानियाँ क्या-क्या हैं। तो उन हानियों पर हमने चर्चा की, उन हानियों को जाना भी और उन हानियों के बारे में समझा भी है। धन्यवाद।